Hit and Run कानून पर बवाल जारी क्या ट्रक ड्राइवरों पर ही लागू होगा नया कानून नया कानून में किसे मिलेगी छूट केंदर सरकार के Hit and Run कानून को लेकर शुरू हुआ बवाल लगातार जारी है भले ही कहीं कहीं या थोड़ा शांत नजर आ रहा हो लेकिन कानूनों में हुए बदलाव को लेकर अभी भी कई राजियों में हड़ता आल चल रही है Hit and Run मामले को लेकर लाए गए नए कानूनी प्रावधानों की विरोध में असम में शुक्रवार से हड़ता आल जारी है इस बीज ट्रक ड्रावरों की हड़ताल को लेकर चर्चा शुरू हो गई है कि क्या या कानून ट्रक और बस ड्रावरों पर ही लागू हो रहा है जिसके चलते वह इसका विरोध कर रहे हैं तो आपको बता दें कि Hit and Run कानून देश भर में सभी वाहन चाल को फिर चाहे वो दो पहिया हो या फिर चार पहिया या ट्रक ड्रावर हो सभी पर एक समान रूप से लागू हो रहा है बता दें नए नियम केवल ट्रक ड्रावरों के लिए ही नहीं है ये आप और हम जैसे सभी नागरिकों पर एक समान लागू होंगे चाहे वा commercial वाहन हो या personal वाहन हो उनसे भी अगर कोई दुरघटना होती है तो ये नियम आपके उपर भी लागू होगा यानि जिस किसी के भी past driving license है और वो गयर जिम्यदाराना तरीके से driving करता है तो उन सभी पर इस कानून के तहट कारवाई की जाएगी नय नियम दो पहिया तीन पहिया से लेकर कार, ट्रक, टैंकर, बस समित सभी प्रकार के वाहनों पर लागू होंगे दरसलिन कानूनों के पीछे सरकार का तर्क है कि कई बार देखा जाता है कि रोड एक्सिडेंट के मामलों में घटना के बाद चालक मौके से फरार हो जाता है और पीडित का समय पर इलाज ना हो पाने के चलते उसकी जान चली जाती है लोग ओवर स्पीड और लापरवाही आज से ड्राइविंग करते पाय जाते हैं और जिसके चलते कई बार हाद से होते हैं जो मौत का कारण बनते हैं कई बार तो जांच के बाद भी ना एक्सिडेंट करने वालों का पता चलता है और ना ही वाहन का ऐसे में मृत विक्त के घर वालों को मुआवजा दिलाना भी मुश्किल हो जाता है अब नए कानूनों में प्रावधानों के बाद चालक को ऐसा करना भारी पड़ेगा अगर वा दुरगटना के बाद मौके से फरार हो जाता है या पीडित को अस्पताल नहीं पहुचाता है तो उसके खिलाफ नए प्रावधानों के तहट कारवाई की जाएगी जिसके तहट उसे 10 साल तक की जेल और 7 लाख रूपे तक के जुर्माने को भरना पड़ सकता है बतादे कि नए कानूनों के नुसार अगर किसी ड्रावर के लापरवाही से गाड़ी चलाने के चलते कोई गंभीर सड़क दुर घटना होती है और वहाँ पुलिस या किसी अधिकारी को इस घटना की जानकारी दिये बिना चला जाता है तो उसे 10 साल तक की जेल और 7 लाख रूपे तक के जुर्माने को भरना पड़ेगा वहीं पहले की नियम की बात करें तो भारती न्याए डंडर संहिता में पहले हिट एन रंज जैसी घटनाओं के लिए कोई सीधा कानून नहीं था हाला कि इसके बजाय से मामलों में कारवाई के लिए IPC की धारा 304 एक आप्रियों किया जाता था जिसके मुताबिक लापरवाही से किये गए किसी काम की वज़े से अगर किसी व्यक्तिकी मृत्व होती है तो अधिकतम दो साल की जेल या जुर्मा ना हो सकता है बहराल देश में नए कानूनों को लेकर शुरू हुआ बवाल पून रूप्षे शान्त नहीं है हलकि सरकार से बाचित और अपील के बाद ड्राइबरों ने कई जगए हड़ता अलक जरूर खात्म कर दी है फिलाल इस खबर में इतना ही खबरों से जुड़े अन्य अपडेट्स के लिए बने रहे वन इंडिया हिंदी के साथ